मैं जानता हूँ ये सासे किसी भी वक्त मेरा साथ छोड़ने वाली है अब तक शायद कि इसी लिए जिन्दा हूँ कि बेटा हम तेरा बुरा कभी नहीं चाहेंगे हमने ये फैसला बहुत सोच समझ के लिया है और देख लड़की बहुत अच्छी है बड़ी लिखी है खुबसूरत है और सबसे बड़ी बात तो यह है बेटा और अगर सोचने के लिए भाईया को थोड़ा वक्त चाहिए तो दे दीजे ना ठीक है बेटा वक्त दिया आज रात भर सोचकर अपना फैसला कल सुबाह मुझे सुना देना इतनी जल्दी फैसला कर लिया तुम एक बार भी यह नहीं सोचा कि आकाश का क्या हो अले मेरी बात छोड़ो तुमने अपने बारे में भी नहीं सोचा मैं क्या करती रहो एक तरफ आकाश की बेरुखी और दूसरी तरफ मामा जी तुमने बात की आकाश कभी यह जानने की कोशिश की उसकी बेरुखी का कारण क्या है हाँ हसकर टार जाता वो साज़के जिस तरह तुम पर दवाव था उसी तरह उस पर भी दवाव रहा होगा कर दूसरी यह सवाल तुमसे मैंने पहले भी किया था अगर उसी वक्त तुम मुझे बता देती तो खेर अभी वक्त है हमारे पास नहीं रावल मामा यह सदमा बरदाश नहीं कर पाएंगे बरदाश तो तुम्हें करना ही पड़ेगा यह लो तवाई खालो आजकल के बच्चे है यह माबाब की इच्छाओं का कोई मोल नहीं है अपनी मर्जी हम पर लादना चाहते है और अगर हम कुछ कहें तो बस माँ हमने पूरी जिंदगी भले ही पैसे इकठे नहीं किये लेकिन इस छोटे से शहर में आज भी लोग मेरा नाम बाट इज़त से लेते हैं मैं नहीं चाहता कि किसी भी वज़न से कोई मुझ पर उम्ली उठाए अपने उनकों यह नहीं लगता कि मुझसा ज्यागती हो रही है मैंने आपसे कहा ना कि मैं शादी करूँगा और आपने उनकी मर्जी के साथ ही करेंगा बस इतनी जल्दबाजी मत कीजिए प्लीज कि आज तक मैंने तुम सब पर सुख ही सुख लुटाए है अब मर्ने से पहले मुझे दुखी तो मत होने को पिता जी इसा मत कहिए मैं आपको दुखी नहीं करना चाहता बाबा डॉक्र ने आपको बोलने के लिए मना किया है न और मुझे लगता है एक बार अगर भईया रूपोर से मिल लेंगे तो सब कुछ ठीक हो जाएगे कुछ ठीक नहीं होगा शुटी अगर यह सादी हो गई तो देखो हम तोनों दोस्त हैं और हमेशा दोस्त बने रहें चाहल इतने सारे महमान आयों और यह सब कुछ महमान तो कुछ वक्त के लिए होते हैं और जिंदगी जिंदगी तो हमें गजार में होती है तुसरे के साथ और फिर ऐसी शादी का क्या मतलब जो तीन घरों को बरबात करते तुम चलो मेरे साथ हम सब को अपना फैसला सुना देते हैं चलो बाबजी यह बाबटा बाबजी मैंने शादी करने के फैस्टा पर रही है हमारा फैसला सुनकर आप लोगों को खुशी होगी आफसोस यह मुझे नहीं मौलूम लेकिन यह फैसला आप लोगों को सुनाना बहुत जरूरी है आथ न्यम्मा जी मामजी शादी ना तो जबरदस्ती खी जा सकते और नहीं हो सकते है कैना कि च्याते हो रावशा पिर शुरुतिह मुझे शादी नहीं करना चाहते और मैं वही ये शादी नहीं करना चाहतां हाला थी कुछ ऐसे हास थी और ऐसे मोक्य पर कोई भी बिल्कुल वही सोचता जो तुम सोच रही है पर मेरा यकीन मानू मेरे मन में ऐसा कुछ भी नहीं है अलोग के साथ मैंने मेडिकल के बाद साहर है पॉस्टल के एक ही कमरे में बसारे है एक बिद्धन ऐसा नहीं गया होगा जिस दिन तुम्हारा जिक्र में होगा हाला कि मैंने तुम्हें देखा लें और फिर भी मैं तुम्हें जानता है पैचानता भी हमास्त शायद तुम मेरे सबकॉंचिस माइंड में हमेशा से रही हूँ और यही वजह है कि मैं यह फैसला इतनी आसानी से फैसला को तुम्हें करना है और मुझे तुम्हें फैसले का इंजार और मुझे तुम्हें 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 और मुझे तुम्हें और मुझे तुम्हें और मुझे तुम्हें और मुझे गजम्हे और मुझे तुम्हें हुआ कर दो दो कि अपना खुआ है बायाउ मैं संकल्प से शादी करूंगी आश्टाव आश्टाव संकल्प संकल्प जया तो कल्या है तुरे एक महीमें बाद शादी कमा रहे है तुरे तो कल्या शादी कर लेते हैं माँ मैं सोनु बोल रहा हूं हाँ बेटा कैसा है तू तेरी तव्यत कैसी है तेक बाहर का पानी मत पीना हाँ यह सब छोड माँ मेरे पास एक खुशकबरी है कोई लड़की पसंद आ गई हाँ माँ मेरी माँ मेरी आस्ता के साथ आस्ता के साथ मैं कुछ समझी रही माँ वो क्या हुआ कि माँ फोन पर अभी डिटेल्स बता नहीं सकता पस इतना अब जानलो कि कल शादी है आस्ता के साथ लेकिन बेटा मेरे पागेर कैसे शादी करेगा तू मैं कल सुबह की फ्लाइट से आती हो मा यहां धंका रिल्वे स्टेशन नहीं है आप फ्लाइट की बात कर रही है जब तक आप यहां पहुंच़ोंगी मैं वहां पहुंच जाओंगा ठीके बेटा बेटा मैं इतनी खुशों कि मैं बता नहीं सकती बस तू जल्दी से आजा और यहां के तयारी करती हो घर के बड़े बुज़र्ग मरे हैं क्या जब सारा फैसला खुदी करना था तो पर हाम ही शादी भी क्यों बुलाया है हमें पूछे बगर बारात लवटा दी और आप हमें पूछे बगर दूसरी शादी भी तैकर दी शादी कोई मजाग है क्या कि ताउची ऐसा कुछ भी नहीं है कि मेरा समझदार लड़का था वो खुड चला गए है कि मैं आस्था का भाई हूँ एक डॉक्टर हूँ और जब मैं यह सब जानता हूं कि उसे एक ऐसी बिमारी जिसका कोई भी लाज नहीं है और अब तोम जिसके साथ उसकी शादी करवा रहे हो क्या तुमें पता है कोसे कोई विमारी नहीं हो सक्थी ऑसक्थी बॉह सक्थी लेकिन लेकिन कुछ निएगे पर दक्तर इचांच भी कर वाएंगे तब होगी शादी ताय जी नीरज की कुंड़ी भी तो आप लोगों ने मिलवाई थी ताय जी कल के बाद पूरे एक महीने तक शादी का कोई महुरत नहीं है अच्छा तो आस्था तेरे लिए बोज बन गई है ठीक है अगर ऐसा है तो हम आस्था को अपने साथ दिये जाते संकल्प मेरा दोस्त है ताय जी और एक महीने तब देखिए आस्था और संकल्प में एक दूसरे को जानते हैं तो ठीक है जब तुमने फैस्ता करी लिया है तो फिर हमारी है क्या ज़रूत है हम चलते हैं जब आजी ताओजी प्रीज आप लोग मेरी परहशानी में समझ रहे हैं अब आमे कुछ नहीं सुनना है चलिए चलिए ताओजी मैंने तो मा से बात भी कर ली है और अब तक तो वो बहु के स्वागत करने के त्यारी में भी जुट गई होगी अब तु तो जानता ही है लोग कितने उताओगी थी मेरी शादी के लिए अगर मैं अब उसे कहूँ कि अब मैं क्या करूँ तू यह बोरू अधो चारोई तरफ से पिस्टाओगी देखा लोग अगर आस्ता तयार है तो ताओजी और ताओजी को मनाने ज्यादा वग नहीं के नहीं उन्हें मनाने के हर संभव कोशिश कर चुका हूं और अभी तक तो वो लोग जा भी चुके होगे है अगर मैं क्या करूँ पैसला तो तु तुझे ही करना है कि देखा वादी जी देखा आप ना ये बात तोट करिए कि जब से बेटे की शाधी तै हुई है शंकर जी एक दम तंगरुस्त होगा ये तो कल से इतनी बाते करें भाई साथ कि मैं आपको बता नहीं सकती और आज तो कह रहे थे कि मैं दवाई नहीं लूँगा भाई आप इतने कम समय में तियार हो गए मेरा साब बहुत बहुत शुक्रिया शुक्रिया कैसा भाई साब हमारी तयाई तो बहुत पहले से थी बस आपका हुकम का इंतजार था जी आप तो ईश्वर से यही दुआ है कि सब काम ठीक ठाकने पड़ जाए आप लोग बस एक म में बैठे मैं अभी आती है भावी जी कुछ लाने की कोई जरुवत नहीं है नो फॉर्मारेटीज प्लीज हम लोग घर से खाप भी कराया है नहीं नहीं ऐसे कैसे हो सकता है मूँ तो मीठा करना ही पड़ेगा ऐसे मौके पर मूँ मीठा करना शूब होता है मैं बस आभी आ तो मेरी जाल है भाई बहुत बहुत मुबारक हो खाइंक यू बेरी मच थैंक यू और कीमत लना तेरा तुम खुश है खुश बहुश हूं और दरहसल कसूर तुमारा नहीं है सुथी और जाथ होती है असी है बेबफा लबली तुम एसा क्यों कह रहा हो हो मेरी खुषी से तुम खुश नहीं हो? खुश? और खुश तो मैं तब होता जब आकाश खुश होता बहुत बचारा जिन्दा नाश बन गया कहा है आकाश? लॉट आया के नहीं? तुझे क्या फर्क बढ़ता हूँ लॉट के आया ना है? उसकी दुनिया तो लुट गई ना? लबली, तुम ऐसी बाते क्यों कर रहे हूँ? यह सब कुछ तुम आने आकाश के लिए किया है अच्छा, तु तुने यह शादी आकाश के लिए की है? शादी? अरे, मेरी शादी तो हुई ही नहीं है अबना शादी करूँगी तो सिफ आकाश दे अच्छा, तुम यह क्या रही है? हाँ अबले हो तेरे, आकाश तुम बच गया हुए अबले बले तुम बच गया हुए हलो लबली हलो हलो, हलो मावी हुई नहीं हूँ, वोने वाली हूँ अच्छा, सुनो, आकाश का फोन नम्डर है तुमारे बात? अच्छा, उसका फोन आया तो उस दिन तुमारी शादी उने वाली थी हाँ, लेकिन नंबर ली थी है उसमें मुझे अच्छा, चीक है उसका फोन आया तो कहना के मुझसे बात कर दे और उससे कुछ मत बदाना हम? ओ मैं सब जबागना आप समझे आपी मैं, आप विकर मुझे अभी हुए नहीं हूँ, ओने वाली हूँ ओके बाबा ओने वाली हूँ, बाच्छ आकाश आकाश, बीटर आकाश, लुपूर के पापा आए चल, आकर मिलने उंडिर नहीं माँ, अब तो पूरी जिंदगी मिलना मिलाना चलता ही रहेगा देख वो घार आ है, एक बार मिल तो ले नहीं माँ, प्लीज नहीं माँ, अच्छ ठीक है जा ओपर चलाजा प्रिया के कमरे में नुपूर बैठी है एक बार अपनी होने वाले दुलन को तो देख ले माम, मुझे कहीं नहीं जाना प्लीज कल तेरी शादी है बेटा एक बार अपनी होने वाले दुलन को नहीं देखेगा माम, मैं शादी दो कर रहा हूं अब दुलन, दुलन कैसी भी हो मुझे मन्सूर है पर एक बार देख लेने में हर्स भी क्या है वो तुझे बहुत पसंद आएगी और अगर मैं उसे देख कर ये कहूं कि मुझे लड़की पसंद नहीं है तो क्या आप शादी रुकवा देंगे?